तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक बार फिर आपका हमारे यूटुब चैनल नकुल क्वापर्टी पर देखे आज की इस वीडियो में मैं आपको यह आप मैप में देख रहे हैं जो ग्रेटर नोयडा हमारा बसा हुआ है तो पूरे सेक्टर इसके इस मैप में आपको खाने वाला हुआ देखे इसमें आपका अगर बजट हाई है गरोडों में तो आप इसमें 500 मीटर 200 मीटर 300 मीटर की आपको इन्वेंटरी मिलेंगी देखने को इसमें 60 मीटर वालों के लिए हैं जो भी ग्रेटर नोयडा में चीजे 24 मैं तक यहां पर सेल पर है तो वो चीज कुछ चीजे सेल हो चुकी होती है कुछ के रेट विवाइज हो चुके होते हैं तो उस चीज को आप बिल्कुल भी कैच करके ऐसे बात मत किया करो तेखिए क्या है समय के साथ इंसान बदलता है तो प्रोपर्टी तो एक प्रोपर्टी और सो ना गोल्ड यह दो ऐसी चीजे हैं आप इनको कभी भी खरीद होगे तो यह आपको फ्यूचर में कभी भी डाउन रेट दे करने जाएंगे आपको प्लस मी रेट दे कर जाते हैं यह मेरा एक मैसिज था जो फाइट करते हैं पुरानी वीडियो देखकर दी उस रेट में चीजे नहीं मिलेगी तो जो रेट है आज की देट तर उस रेट में अगर आपका मन है प्रोपेटी फरसेज करने का तो आप यह नंबर में पोल करके वह प्रोपेटी आईए विजिट कीजिए और खरीच सकते हैं अगर आप 6 महीं ने बाद इस वीडियो को देखकर उसी रेट में वह प्रोपेटी लेगे तो में गॉल्फ गार्डेनिया सोसाइटी है बड़ी अच्छी सोसाइटी है यह जिन लोगों को नियर परीचोप फ्लैट चाहिए अच्छी सोसाइटी में उनके लिए यह उप्शन है इसमें 1880 स्क्वार फिट का 880 स्क्वार फिट का फिलैट विद टू पार्किंग के साथ 1. 1.30 CR में आपको मिल जाएगा सेक्टर बीटा वन में साथ मीटर का सिंगल इस्टोरी हाउस एक करोड बारे लाक में मिल जाएगा सेक्टर जूवन में 200 मीटर बिल्डप हाउस दो करोड 25 लाक में आपको मिल जाएगा सेक्टर में 70 मीटर का सिंगल इस्टोरी हाउस ग्रीन ब P3 में 120 मीटर पिलोट आपका 1 करोड 75 लाग में आपको मिल जाएगा सेक्टर बीटर 2 में 200 मीटर ग्रीन बैल्ट फेसिंग करता हुआ 2 करोड 80 लाग में आप परचेज कर सकते हैं सेक्टर बीटर 2 की लाश्ट मेरी वीडियो देखेंगे 200 मीटर की कोर्थी भी आप यहां पे 3 करोड 35 लाग में परचेज कर सकते हैं सेक्टर P3 में 200 मीटर प्लोट पार्क फेसिंग करता हुआ 2 करोड 60 लाग का आप ले लीजिए सेक्टर P4 में 300 मीटर पार्क फेसिंग 3 करोड 25 लाग में आप परचेज कर सकते हैं और सेक्टर सिग्मा 1, सिग्मा 2, सिग्मा 3 में भी चीज़े अविलेवल है 300 मीटर और 500 मीटर में वहां भी आप हमसे चीज़े परचेज कर सकते हैं सेक्टर ओमिक्रोन वन जो मत्वरा पूर विलेज है उसमें 6% के कुछ पिलोट लगे थे जो अथोर्टी ने लगाए थे तो वहाँ पर 120 मीटर का 3 स्टोरी कोठी है मैन रोड जो है 60 मीटर को उसको फेशिंग करती हुई जिसका रेंट मंतली 17,000 रुपे आ रहा है परजेंट में 3 नीचे दुकाने हैं उसमें 2 करोड 40 लाग में आप ये परचेज कर सकते हैं सेक्टर डेल्टा वन में 120 मीटर सिंगल हिस्टोरी हाउस 2 करोड 10 लाग में आप ले सकते हैं Sector Omicron 3 में 206 मीटर का पिलोट 2 करोड 20 लाग में ले सकते हैं Sector 37 में 120 मीटर पिलोट 1 करोड 80 लाग में आप ले सकते हैं Sector UPS IDC सभी जानते हैं मेरी वीडियो रेगुलर UPS IDC की आती रहती है 170 मीटर का पार्क फिलोट 1 करोड 35 लाग में आप पर्चेज कर सकते हैं Sector MU1 में 90 मीटर का बिल्ड अप हाउस 1 करोड 35 लाग में आप ले सकते हैं Sector UPS IDC में ही 160 मीटर कोर्णर का पिलोट 1 करोड 35 लाग में आप ले सकते हैं सेक्टर डेल्टा 2 में 200 मीटर पिलोट 18 मीटर रोड पर 2 करोड 90 लाक में आप पर्चेज कर सकते हैं। सेक्टर अमिक्रोन 2 में 120 मीटर ग्रीन बेल्ट फेसिंग 18 मीटर रोड पर ये बना हुआ घर है बड़ा खुबसूरत घर है इसकी मैं वीडियो दे दूँगा अगर आप चाहेंगे तो 2 करोड में आप पर्चेज कर सकते हैं। सेक्टर अगर चाहेंगे तो 2 करोड 45 लाक में आप ले सकते हैं। सेक्टर पी थिरी में 60 मीटर, 3 स्टोरी हाउस, 1.30 कर बीटा 1 में 70 मीटर, 3 मंजिल हाउस, कोरण का ये हाउस हैं, क्रोड 65 लाक में आप ले सकते हैं। सेक्टर ओमिक्रोन 3 में 85 मीटर का ग्राउंड बना हुवा घर है कोर्णर और ग्रीन बेल्ट के साथ 1 क्रोड 65 लाक में आप इसको ले सकते हैं ओमिक्रोन 3 के अंदर खानपूर में 6% आबादी के किसान कोटे का यह प्लोट 110 मीटर का प्लोट एक करोड 10 लाक में आपको मिल जाएगा Location की प्रोपल्टी है अधरवाइस 120 मीटर का मेरे पास एक करोड 10 लाक में भी खानपूर में आपके लिए अविलेबल है लुकसर के अंदर 100 मीटर का प्लोट 85 लाक में आप ले सकते हैं सेक्टर जू टू में 120 मिट्र 1,60 लाक में आप परचेज कर सकते हैं सेक्टर UPSIDC, UPSIDC में बहुत शारे ओप्षन एविलेबल हैं 300 मीटर में लेकिन 300 मीटर, 18 मीटर रोड पर जो लोग चाहते हैं वो 2,10 लाक में आपर परपिरिटी परचेज कर सकते हैं नोटी स्पेसिंग भी अविलेबल है कॉर्णर भी अविलेबल ले सकते हैं सेक्टर अंसल गोल्फिलिंग टू में डेड़ सोगज की विला सिंगल इस्टोरी आती है क्रोड 35 लाक में अगर आप यहां पर प्लोट लेने जाते हैं क्रोड 15 से 20 लाक में आपको प्लोट मिलेगा सेक्टर बीटा टू में 200 मीटर का प्लोट ग्रीन बेल्ट फेसिंग करता हूँ 2 क्रोड 80 लाक में आप ले लीजिए सेक्टर जो आपका एडवोकेट कलो सोसाइटी है 170 मीटर का यह प्लोट है कंपलेशन 1 क्रोड 55 लाक में आपको यह मिलता है इसमें 42 दिन का आपको टाइम मिलेगा सेक्टर ओमिक्रों थैड में 200 मीटर प्लोट कोर्णर प्लस पार्क फेसिंग 2 क्रोड 80 लाक में आप पर्चेस कर सकते हैं सेक्टर काशना 6% 1400 मीटर का प्लोट कोर्णर का है 35,000 रुपे मीटर आप ले सकते हैं इस प्लोट को लेने के आपके यह बेनिफिट है इसका आप या तो इसमें स्कूल चला सकते हैं या कोई गोडाउन चला सकते हैं कोमर्स अलेक्टिविटी कर सकते हैं या फिर आप इस प्लोट को पर्चेस करके इसके डिवाइडेशन करा के 120 मीटर के प्लोट आप 55,000 रुपे मीटर यहां पर सेल कर सकते हैं सेक्टर ओमिक्रों 3 म दो करोड़ चालिश लाग में आपको मिलेगा जनल प्लोट सेक्टर जीटावन में 500 मीटर की प्रोपर्टी है यह 15 मीटर टाइप गलती से हो गया प्लोट आपको 75,000 रुपे मीटर आपको मिल जाता है सेक्टर बीटावन में 60 मीटर 3 इस्टोरी नीव हाउस है यह वन्वन् देखते ही आप फैन हो जाएंगे एक करोड़ 22,000,000,000 में आप ले सकते हैं पी थी बीटावन के अंदर सेक्टर 37 में 200 मीटर अपलोट नोर्टी स्पेसिंग पार्क फेसिंग 2,60,000,000,000 में आप ले सकते हैं देखिए इन्वैंटी तो मेरे पास 100 से ज्यादा है वीडियो ब अपनी फैमिली मेंबर या फ्रेंड सरकल में सरकल में आपका जरूर सेयर करें हो सकता है आपका बजट ना हो उनका बजट हो प्रोपरिटी परचेज करें चलिए आज की वीडियो में इतना ही